हेलो प्यारे दोस्तों, नमस्कार। तो कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel sharma reasoning classes के अंदर। दोस्तों, एक नई भर्ती जारी हुई है जिसको लेकर के मैं आपके लिए एक नोटिफिकेशन लेकर के आया हूँ। भर्ती दोस्तों छह सौ उनचालीस पदों के लिए है, ठीक है। और दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि बैक टू बैक जैसे भी अपडेट होते हैं वो मैं आपको ला करके देता हूँ, तो आप लोग थोड़ी सी मेहनत करो, जो मैं अपडेट आपको देता हूँ उसके ऊपर आप अमल करो और जो जो आपको बेनिफिशियल लगता है कि ये ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है उस पर आप लोग फोकस करना और उसके लिए प्रिपेयर करना स्टार्ट करो, ठीक है। जैसे कि आ, मैं आपके लिए कभी नई भर्ती के बारे में, कभी जो एग्ज़ाम्स हो रहे हैं उनके बारे में, कभी उनके रिजल्ट्स के बारे में लाता रहता हूँ। और बहुत जल्द मैं सोच रहा हूँ कि आपके लिए छोटी छोटी क्लासेस भी लेकर के आऊँ जिसमें आपको बहुत सारा नॉलेज मिले, वो भी बिल्कुल फ्री में, ठीक है। तो वो भी अपने जल्दी स्टार्ट करेंगे, बस थोड़ा सा टाइम शेड्यूल नहीं बन पा रहा है। टाइम शेड्यूल जैसे ही बनेगा, जैसे एक फ्लो सेक्शन बन जाएगा, उसके बाद हम लोग उसको भी स्टार्ट करेंगे, ठीक है। गारंटी है दोस्तों, क्लासों में आपको बिल्कुल भी बोर नहीं होने दूंगा, बहुत ही अच्छे और सरल तरीके से पढ़ाऊंगा, ठीक है। बस आपका प्यार और सपोर्ट चाहिए, जो कि आप लोग जरूर करोगे, मुझे पता है। तो चलिए दोस्तों, आज की हम बात करते हैं कि एक नई भर्ती जारी हुई है छह सौ उनचालीस पदों पे। कौन से डिपार्टमेंट में भर्ती है, क्या कुछ है इसका प्रोसेस, क्या कुछ इसका प्रोसीजर, स्टेप क्या है, कैसे इसका फॉर्म भरना है, योग्यता क्या है, डिपार्टमेंट क्या है, वो सारा का सारा अपने आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक जरूर देखना। वन बाय वन हम सारी चीज़ें इसमें क्लियर कर देंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखो, आयुर्वेद चिकित्सा अधिकारी जिन्होंने बी ए एम एस किया है ना अभी हाल ही में, B A M S bachelor of Ayurveda and medical sciences, उसके लिए तो बहुत ही बढ़िया जॉब है ये, ठीक है। बाकी जो आयुर्वेदिक लाइन में अपना करियर बनाना चाहते हैं उनके लिए भी बेस्ट ऑफर है कि आयुर्वेद चिकित्सा अधिकारी के छह सौ उनचालीस पदों पर की जाएगी भर्ती। कितने पदों पर दोस्तों? छह सौ उनचालीस पदों पर। आयुष विभाग की ओर से होने वाली भर्तियों के लिए अब अलग अलग फीस नहीं देनी पड़ेगी। विभाग ने one time registration fees system लागू करने की तैयारी कर ली है। सूचना एवं प्रौद्योगिकी विभाग से पहले करार फिर लागू करेगा। आयुष विभाग राज्य का पहला विभाग होगा जो वन टाइम रजिस्ट्रेशन फीस लागू कर रहा है। सबसे पहले तो ये देखो यार <clears throat> कि यहाँ पे वन टाइम रजिस्ट्रेशन जो फीस है वो यहाँ पे लागू कर रहा है। अब यहाँ तक कि one time registration fees system लागू करने के लिए आयुर्वेद चिकित्सा अधिकारियों की छह सौ उनचालीस पदों पर निकाली भर्ती निरस्त करनी पड़ी। तो देखो ये जो छह सौ उनचालीस पदों पर जो भर्ती की जाएगी ये पहले निरस्त करनी पड़ी है। जैसे कि आपने पढ़ा होगा थोड़े टाइम पहले निरस्त हुई थी। काफ़ी सारे विद्यार्थियों के मन में ये चल रहा था कि ये बिल्कुल ही क्लोज हो चुकी है, लेकिन नहीं दोस्तों, ये किस लिए निरस्त की गई थी? ये इसलिए निरस्त की गई थी क्योंकि आयुष विभाग को वन टाइम रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया चालू करनी थी। और जैसे ही वन टाइम रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया चालू होगी, ये भर्ती वापस से वापस से आ जाएगी नई भर्ती के रूप में, ठीक है। तो जो मैं आपको, मैंने थंबनेल पे आपको बताया था कि एक नई भर्ती घोषणा हुई है, बिल्कुल दोस्तों ये जो भर्ती है ना, ये वाली, इसको आप ऐसे ही हल्के मतलब ये भर्ती आने वाली है। जी हाँ दोस्तों, ये भर्ती आयुर्वेद विभाग में आने वाली है। पोस्ट होगी आयुर्वेद चिकित्सा अधिकारी की, आयुर्वेद डिपार्टमेंट के अंदर मेडिकल ऑफिसर की ये पोस्ट है, ठीक है। छह सौ उनचालीस पदों के ऊपर ये वैकेंसी आने वाली है, लेकिन थोड़ा सा इसमें टाइम लगेगा क्योंकि जब तक आयुष विभाग का वन टाइम रजिस्ट्रेशन कंप्लीट नहीं होगा तब तक ये भर्ती नहीं आएगी। अभी सूचना और प्रौद्योगिकी यानी कि आईटी डिपार्टमेंट की तरफ से इसके अंदर प्रक्रिया चल रही है, प्रोसेसिंग चल रही है। प्रोसेसिंग पूरी होती है छह सौ उनचालीस पदों पर यह भर्ती आपकी लॉन्च हो जाएगी। तो जिसको भी इस लाइन में अपना करियर बनाना है वो इस भर्ती के ऊपर डिटेल एनालिसिस करना स्टार्ट कर दे, इसके बारे में पढ़ना स्टार्ट कर दे, इसके सिलेबस को एनालाइज करना स्टार्ट कर दे, ठीक है। समझ गए दोस्तों। तो जैसे ही ये भर्ती आएगी आपको मैं फटाक से बता दूंगा, लेकिन ये बात अपना रिमाइंडर लगा लो दिमाग के अंदर कि ये भर्ती आएगी ज़रूर, बिल्कुल सौ प्रतिशत आएगी। पहले निरस्त इसलिए करनी पड़ी थी क्योंकि उसमें वन टाइम रजिस्ट्रेशन नहीं हो रहा था, इसलिए, ठीक है दोस्तों। तो ये था आज का important अपडेट। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया तो वीडियो को लाइक कर दो और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो को शेयर कर दो। इसके अलावा जो लोग चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लो ताकि हमारे आने वाली ऑफिशियल वीडियोज़ आप तक पहुँचते रहे। और जो लोग गवर्नमेंट एग्जाम्स की या किसी भी अन्य एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए चैनल के ऊपर प्लेलिस्ट आप लोग वहाँ से वीडियोज़ देख सकते हो। प्लस हमारे साथ जुड़ने के लिए हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, लव यू ऑल।